चलिए दोस्तों, फालतू की बकवास को हम लोग हटाते हैं, ठीक है, और सीधे वीडियो पे आते हैं, ठीक है। लंबे अरसे के बाद जो है जैक बोर्ड ने क्लास ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम वाले के लिए मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिया है। मॉडल सेट में क्या दिख रहा है कि जैसा पहले था वैसे ही दिख रहा है, ठीक है, लेकिन इसमें सिर्फ ऑब्जेक्टिव का हेराफेरी हुआ और कुछ नहीं, ठीक है। लेकिन जैसे पहले वैसे ही देखिए, सत्तर नंबर का एग्ज़ाम पहले होता था, आपको भी सत्तर नंबर का ही होगा। फिजिक्स और केमिस्ट्री का पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा, मैथ का थोड़ा सा अलग रहेगा, ठीक है, क्योंकि मैथ सौ मार्क्स का होता है। ये देखिए फुल मार्क्स सत्तर, पासिंग मार्क्स तेईस, ठीक है। ये पहले भी था और आज भी आपके लिए ऐसा ही जारी किया गया। लेकिन बताया गया था पहले जो हम लोग को नोटिस मिला था, एक चार्ट मिला था, उसमें लिखा था चालीस नंबर का पूछा जाएगा ऑब्जेक्टिव और आपको जो है सौ मार्क्स का पूरा का पूरा एग्जाम देना पड़ेगा। इंटरनल असेसमेंट और practical से आपके जो तीस मार्क्स पूछे जाते थे वो अब आपको नहीं दिए जाएंगे, ऐसा बोला गया था। लेकिन अब आप टेंशन ना लें, क्योंकि जो जारी किया गया सत्तर मार्क्स का, क्योंकि वो तीस नंबर आपको अब कॉलेज से फ्री में मिलने वाले हैं वाइवा और इंटरनल असेसमेंट के थ्रू, ठीक है। तो चलिए, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है कि आप यहाँ से कुछ मार्क्स उठाइए और आपको कॉलेज से भी अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे, तो आपके परसेंटेज मिलेगी। यानी कि इस बार आप चाहे तो, ठीक है, एट्टी परसेंट एबव हर एक स्टूडेंट ला सकते हैं इजीली, क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी छोटे छोटे पूछे जाएंगे, छोटे क्वेश्चन इजी इजी क्वेश्चन होते हैं, ठीक ठीक है, क्योंकि बड़े क्वेश्चन ज़्यादा पूछे नहीं जा रहे हैं तो आपसे ज़्यादा मिस नहीं होंगे, क्योंकि बड़े क्वेश्चन दो छूट जाते थे तो छः छः बारह नंबर, पाँच पाँच दस नंबर इस तरह चले जाते थे। तो आपको छोटे क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाएंगे, ऑप्शंस भी आपके लिए ज़्यादा होंगे बनाने के लिए, ठीक है। चलिए पेपर को देखते हैं ध्यान से, ठीक है। तो ये देख देखिए, सबसे पहले ग्रुप ए रहेगा जिसमें आपको बीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव, एक एक नंबर का मल्टीपल चॉइस, एक से ज़्यादा ऑप्शंस आपको दिए रहेंगे। ग्रुप बी आएंगे, सात नंबर का रिक्त स्थान आपको दिए जाएंगे, ठीक है। ग्रुप सी आएगा, सात क्वेश्चन दो मार्क्स का रहेगा। ग्रुप डी आएगा, पाँच क्वेश्चन तीन मार्क्स का रहेगा। ग्रुप ठीक है ई आएगा, दो क्वेश्चन रहेगा इसमें सात मार्क्स का। देखिए सात मार्क्स का दो क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, फिजिक्स और केमिस्ट्री वाले ध्यान दें, ठीक है। चलिए ये रहा, देखिए पहले बार देखिए जो आपको ऑप्शंस वाले दिखेंगे वो ये सारे क्वेश्चन है जो आपको ऑप्शंस वाले दिख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं, उसके बाद देखिए आपको जो है खाली स्थान वाला भी दिख रहा है, खाली स्थान वाला भी दिख रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए ग्रुप सी में छोटे छोटे क्वेश्चन भी आपको रहेंगे, परिभाषा लिखने के लिए हो सकता है ये छोटे छोटे क्वेश्चन आपको दिखाई दे, ठीक है। तो ये भी हो गया।
उसके बाद देखिए ग्रुप डी में देख लीजिए, ठीक है, उससे थोड़े बड़े बड़े क्वेश्चन आपको मिलेंगे, तीन तीन नंबर का है तो थोड़े से बड़े बड़े आपको लिखने पड़ सकते हैं, तो ये भी हो गया। अब देखिए उससे भी बड़े आपको मिलेंगे, सात मार्क्स का क्वेश्चन है तो एक तीन और एक चार का दे दिया। देखिए दो भाग में, एक मीटर ब्रिज को बुरा बताया गया है, दूसरा आपको वृत्ताकार लूप के अंदर किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक प्राप्त करना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको हो सकता है एक क्वेश्चन डायरेक्टली सात मार्क्स का कैसे हो सकता है उतना बड़ा, इसीलिए हो सकता है एक दो तीन करके दे दे। तो देखिए कितने ऑप्शन और करके और करके देखिए इतने ऑप्शन आपके सामने खुलेंगे और और करके आपको ये क्वेश्चन दिए जाएंगे, ठीक है। तो आपको जो पसंद हो आप बना सकते हैं। और ये रहा केमिस्ट्री का पेपर, बिल्कुल वैसे ही फिर से सत्तर मार्क्स, तेईस मार्क्स पासिंग, तीन घंटा टाइम, फिर से इसको भी वही A B C D E में डिवाइड करना, बी यानी कि टोटल एक नंबर के क्वेश्चन को आप ज़रा ध्यान करें, काउंटिंग करें तो वो हो जाएगा देखिए बीस प्लस सात ट्वेंटी सेवन हो जाएगा एक नंबर वाले, क्योंकि बीस को ऑब्जेक्टिव और सात को जो है रिक्त स्थान। तो ये रहा फिजिक्स और केमिस्ट्री का पेपर। अब मैथ में हम लोग आते हैं, मैथ में क्या अलग है देखते हैं। फिजिक्स और केमिस्ट्री का बिल्कुल ही सेम है। उसके बाद हम इसका जो है डिटेल एनालिसिस करेंगे, बढ़िया से इस पेपर का एनालिसिस करेंगे, बोर्ड में आपको बढ़िया से बताएंगे, इसका सॉल्यूशन बताएंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेशन भी अब हम चालू करने वाले हैं केमिस्ट्री का और फिजिक्स का, ठीक है। आप हमारे चैनल को तब तक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि हम आपका हेल्प कर सकें, क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। थोड़ा आप भी सब्सक्राइब करके हमारी मदद कर दीजिए तो बहुत अच्छा होगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग मैथ का बात करते हैं, ठीक है। मैथ में देखिए सौ मार्क्स का और तैंतीस में बिल्कुल वैसे ही थर्टी थ्री मार्क्स पासिंग सौ मार्क्स का पूछा जाएगा पहले जैसा। लेकिन क्वेश्चन में क्या बदलाव है देखिए, सेक्शन ए में आपको जो है तीस मार्क्स का M C Q multiple choice question पूछा जाएगा और दस नंबर का फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि टोटल मिला के चालीस। देखिए जो पहले जारी किया था जैक द्वारा नोटिस, वो मैथ में पूरी तरह से फ्लो हो रहा है कि चालीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव। सेक्शन बी में देखिए दो मार्क्स का रहेगा दस क्वेश्चन, सेक्शन सी में पाँच मार्क्स का चार क्वेश्चन और सेक्शन डी में चार क्वेश्चन छः मार्क्स का। देखिए यहाँ पे छः मार्क्स लिखा है इंग्लिश में और पाँच मार्क्स लिखा है, ये कन्फ्यूजिंग है थोड़ा सा, ठीक है। तो हम लोग इस कन्फ्यूजन को दूर, दूर करने के लिए लास्ट में जाते हैं कि आखिर क्या कन्फ्यूजन है, ठीक है। तो देखिए चार क्वेश्चन पाँच मार्क्स, दरअसल पाँच मार्क्स करेगा, ठीक है। वो जो छः मार्क्स लिखा है वो गलत है, पाँच मार्क्स करेगा, ठीक है। तो चलिए, तो ये हमने आपसे पेपर दिखा दिए, ये बायोलॉजी का बिल्कुल physics chemistry मैथ जैसा ही है, ठीक है। धन्यवाद। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.